दोस्तों KK HindiGyan यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने computer या लैपटॉप सिस्टम में screenshot हम कैसे ले सकते हैं। बहुत ही इजी तरीका से आप screenshot ले सकते हैं और इसके लिए आपको कोई थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये तीनों तरीका मैं एक एक करके बताऊंगा और आप इस वीडियो को शुरू से लेके आखिरी तक देखें। हो सकता है इसमें से कोई एक तरीका आपको पता हो लेकिन बाकी दो तरीका या एक तरीका पता नहीं हो, तो वीडियो को आखिरी तक देखें। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बताता हूं कि पहला तरीका क्या होता है। तो पहला तरीका देखने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि आप अपने computer या लैपटॉप सिस्टम में Windows plus screen print screen होता है उसको एक साथ प्रेस करना है, ठीक है। तो जैसे अभी मैं विंडोज़ और स्क्रीन प्रिंट स्क्रीन एक साथ प्रेस करता हूँ, विंडोज़ प्रिंट स्क्रीन, और आप देख आप देखेंगे कि आप अपने विंडोज़ एक्सप्लोरर को ओपन करेंगे विंडोज़ और ई प्रेस करके, तो लेफ्ट पैनल में आप देख सकते हैं क्या picture करके एक फोल्डर है। तो picture में जाना है, picture में आपको जाने के बाद एक फोल्डर मिलेगा screenshots, और यहाँ जो screenshot मैंने लिया है वो यहाँ आपको दिख रहा है, राइट। तो पहला तरीका ये है, ठीक है। बढ़ते हैं दूसरे तरीके की तरफ। दूसरा तरीका आप स्निपिंग टूल का यूज कर सकते हैं। यदि आप अपने computer या लैपटॉप सिस्टम में विंडोज़ सेवन, एट या टेन यूज कर रहे हैं तो इसमें एक इनबिल्ट सॉफ्टवेयर आता है जैसे जिसका नाम है स्निपिंग टूल। तो इसकी मदद से भी आप screenshot ले सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़िए और मैं चलिए आगे बढ़ते हैं और आपको बता देता हूं कि स्निपिंग टूल के हेल्प से हम कैसे screenshot ले सकते हैं। तो सबसे पहले क्या करता करना है आपको computer या लैपटॉप में आपको स्निपिंग टूल करके आपको सर्च करना है, ठीक है ना। जैसे एस एन आई मैंने लिखा तो ऑलरेडी स्निपिंग टूल यहाँ आ रहा है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद ये ऐसा पॉपअप आएगा, इसमें आपको न्यू पर क्लिक करना है। न्यू पर क्लिक करने के बाद आप जितना भी screenshot लेना चाहते हैं उसको सेलेक्ट करना है। ऐसे सेलेक्ट, जैसे मैं इतना का लेना चाहता हूँ या फुल स्क्रीन का लेना चाहता हूँ, लेट्स से कि फुल स्क्रीन का लेना चाहता हूँ, पूरा मैंने सेलेक्ट किया और उसके बाद छोड़ने के बाद आपको ऐसा screenshot मिल जाएगा। और न्यू, आप फिर से न्यू न्यू लेना चाहते हैं तो न्यू पे क्लिक करना है, लेकिन इसे मैं सेव करना चाहता हूँ तो सेव पे क्लिक करूँगा और इसे जिस फॉर्मेट में आपको सेव करना है, पीएनजी, जिफ या जेपीईजी में, वो फॉर्मेट आपको सेलेक्ट करना है और सेव पर क्लिक करके आप अपने किसी लोकेशन पर सेव करके इसे एज ए screenshot आप यूज कर सकते हैं। तो दूसरा तरीका ये है, ठीक है। फिर बढ़ते हैं हम तीसरी तरीका की तरफ, ठीक है। तो तीसरी तरीका से आप screenshot कैसे ले सकते हैं, पहले सबसे पहले आपको अपने computer या लैपटॉप सिस्टम के कीबोर्ड में सबसे पहले प्रिंट स्क्रीन को प्रेस करना है। तो मैं प्रिंट स्क्रीन यहाँ प्रेस करता हूँ। उसके बाद आप अपने computer या लैपटॉप सिस्टम में जाकर यहाँ एम एस पेंट लिखेंगे, ठीक है ना, एम एस पेंट, और इस तरह से आप पेंट ओपन कर लेंगे और यहाँ पे जाके इसे पेस्ट कर देना है, ठीक है। पेस्ट हो गया screenshot और इसको फाइल में जाके आपको क्या करना है, सेव पे क्लिक करना है और इसे आप जिस फॉर्मेट में चाहे उस फॉर्मेट में यहाँ नेम देके आप सेव कर सकते हैं, P N G, GIF.
ठीक है ना, जे पी ई जी, जिस फॉर्मेट में चाहे वो फॉर्मेट आपको सेलेक्ट करना है और इसे आप जिस लोकेशन पर सेव करना चाहें तो उस लोकेशन पर नेम देके आप सेव कर सकते हैं और इसको एज ए स्क्रीनशॉट यूज कर सकते हैं। राइट दोस्तों, ये बहुत ही तीन तरीका है जिसके लिए आपको computer सिस्टम में जो आपके कीबोर्ड में जो शॉर्टकट्स है उसको यूज करना है। इसके लिए कोई थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों आशा है ये वीडियो पसंद आएगा। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए, मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों, और बेल आइकन को क्लिक करना नहीं भूलना, क्योंकि इससे क्या होगा कि मेरे लेटेस्ट अपलोड जो भी होंगे उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहेगा। Thank you so much for watching this video और see you there in the next video tutorial.